हालो फ्रेंट्स वेलकम अगेन प्रोजेक्ट एजुकेशन आप सभी का स्वागत अगर आपने हमारे चैनल को सब्सक्राइब करें बेल आइकन जरूर दबाएं जिसे लेटिस्ट वीडियो के अपटेट आपको मिलते रहें फ्रेंट्स अपने ग्रूपिंग क्लियर कर ली थी क्या यह समझना जरूर है अगर यही नहीं समझ पाएंगे तो फिर मतलब क्या तो सबसे पहले तो अपने इस पर फोकस करते हैं कि पर्मूटेशन ऑफ अलाइक अब्जेक्ट्स क्या होता है जैसे मैंने लिया होनो लूलू मैंने लिया होरल ठीक है मैंने लिया होनो लूलू और इसमें से क्या करते हैं ते डिफरेंटम और बनाने थे, बनाते थे, सबोस्च फॉर लेके बना लो, इसमें 5,'re हाँ, 4 लेके बना लो यए सारे लेकर लेकर बना लो different different word बनाने तो इसमें क्या था इसमें friends दे कुट डी आगया है यहाँ पर, तो डी कहीlla ओग É आए जितने भी अपने बास लेटर नहीं हुआ रिपीटेशन लेटर का R R R O N O यह repetition हुआ कहने का मतलब इसमें alike objects नहीं था दो objects एक जैसे नहीं थे यहाँ पर दो objects एक जैसे है उससे ज्यादा भी है जैसे U U एक जैसे L L एक जैसे यहाँ O O एक जैसे यहाँ देखो R three times एक जैसे O O एक जैसे alike एक जैसे अब एक जैसे जो अपने पास objects आगे उनसे अपन को क्या करना है permutation बनाना सीखना different different time के कितने words बनेंगे पहले क्या होता था पहले होता था सब different होते थे letters अब क्या होगे same same भी आने लग गए तो अब अपन पढ़ेंगे permutation of alike objects मतलब इस type के जो अपने पास होंगे ठीक है problems उसमें से जैसे मुझे बोल दिया गया कि Honolulu से complete 3, 3, 6, 8 letter है 8 letter को यूज करते वे कितने words बना सकते हो मुझे पूछा Honolulu के 8 letters को Honolulu के 8 letters को use करते वे कितने words बना सकते हो how many words you can make using Honolulu 105 3 letters को use करके आप कितने words मना सकते हो के वल 3, 2, 3 Ko". Honolulu से 3 letters यूज करके आप कितने words अपने लग-लग type के बना सकते हो order parameter order में 6 letter है 6 letter को use करके आप कितने words मना सकते हो suppos 4 letter कह दे कि six में से four letter लेके horror के आप कितने अलग लग words बना सकते हूं ऐसे क्यूशन आएंगे इनको कहेंगे क्योंकि इसमें objects कैसे हैं एक जैसे तो यह concept आपके clear होगा कि अलाइक क्या होता है और पहले अपन नहीं क्या पड़ा था पहले अपन डिफ्रेंट डिफ्रेंट लेटर्स पे खेल कर रहे थे अब यहीं डिजिट पे बात करें सपोस्ट डिजिट पे बात करें तो पहले अपन आपने को सारे लले या कुछ लले उनमें से वह नंबर बनाने अलग लग तो कितने बनेंगे तो यह अपन पुराने वाले कंसेप्ट से नहीं कर सकते इसके लिए अपन को नई थियोरी सीखने पड़ेगी क्या गए अलाइक ओब्जेक्स तो इनमें क्या होगा अपन सीखें है अब डेखो पर्मुटेशन अलाइक उब्जेक्स में अपन दो टोपिक पड़ेंगे मेली किन टोपिक्स पर फोकस करेंगे ज्यां दे पहला टोपिक तो यह की टकन ओल एक टाइम टेकन ओल ए टाइम परस्ट नमबर पर अपन पढ़ने जा रहे हैं कि टेकन ओल एक असे इसको भी समझ ले मैंने समझा चुका हूं फिर भी समझा देता हूं हूंड जैसे अब होले में मैंने का कितने लेंटर टोटलyer 45678 यह सभी को यूज करते हैं अब अगर मैं बोलो से केवल 5 लेंटर्स यूज करते वह आपको Zentrak तुभानें नहीं सब्सक्राइब अनुट कुल मिला के मैंने अभी तक के वल के वल को अलग अब्जेक्ट की एक तरिक से जैसे कहते हैं जैसे बूमी का बताई यह मतलब इस्तार्टिंग बताई यह चीजे है क्या है तो आप समझ गए होंगे अब इसको मैंडे कलौज करता हूँ अब अब टेमार जलते हैं और सवाल कैसे करने हैं ठीक है झाल झाल झाल